मुनावर फारुखी को अपने चंगुल में एक बार फिर से फसाने के लिए सोच रही है आईशा खान तो आईशा खान जो चीज़ कर रही है मैं आप लोगों को बताऊंगी तो आप लोगों को मेरे कोशिन का एक अंसर देना है कि क्या अब मुनावर फारुखी उसके चंगुल में फस जाएंगे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना पूरी गॉसिप सुनने के बाद है और चल्दी-चल्दी मझे इस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लेजे और ट्वीटर पर भी कर सकते हैं इवन आयुशा खान के साथ हुई थी कि भाई तू में को दोग समझ ले मुझे कंटेस्टन समझ ले या तो तू मेरे साथ कोई रिष्टा ही नहीं रखना चाहती तो वो सब चीजे ठीक है मैं ओके हूँ पर मुझे जो है अब 100% जो कमिटमेंट मैं करके आया हूँ बाहर से ब मुनावर को कोई फरक नहीं पड़ता आयशा भी जो है अब कोई priority लिस्ट में नहीं रही है मुनावर के मुनावर बहुत क्लियर हो चुके हैं अपने mind से तो मुनावर जो है डोड के पास सोफित बैठे होते है और वही पर अभी शेक बैठा होता है वही पर पेड़ के पास जो है बैठी होती है आईशा तो आईशा जो है काफे सदा मस्ती कर रही होती है और बोलती है कि आखिरकार मुझे मुनावर के हाथ से ही खाना पड़ेगा आखिरकार भूग की तो नहीं मर सकती ना मैं वही बनाता है खाना और वही बनाने वाला है तो उसी के हाथ से खाना अभी शेक वो जो तु वो करता है ना मैजिक, वो मैजिक करके दिखा मुनावर को, वो वला मैजिक कर, ये बात बोल, वो बात बोल, तो बहुत ही जदा मस्ती कर रही है, बहुत ही जदा हसाने की कोशिश कर रही है मुनावर को, इंज्वाय करवाने की कोशिश कर रही है मुना तो समझ ले उसके बाद जो है अब अपने चंगुल में भसाने के लिए लग रही है तो क्या मुनावर इसके चंगुल में आएंगे या मुनावर का जो रजाक मोड जो स्टार्ट हुआ है वो बहुत कमाल कै भाई ऐसी तो बहुत सारी आती है और बहुत सारी जाती है इसी के स साथ में लिटी उसाज़त नमस्षिकार